हाय फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे MLG और AJH के बीच में जो अगला टी टेन का मैच होगा। इस वीडियो के अंदर दोनों ही टीमों के पूरे इन्फॉर्मेशन में आपको देने वाला हूं। MLG और AJH के कौन से प्लेयर आपको इस मैच के अंदर ओपन करते हुए दिखेंगे, कौन से प्लेयर फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर, साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा कि कौन से बॉलर कंप्लीट दो ओवर तक गेंदबाजी करने वाले हैं दोस्तों, और किसे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए आप ले सकते हो। सारे इंपॉर्टेंट डिटेल्स मैं आपको देने वाला हूं, तो एक बार इस वीडियो को अंत तक जरूर वॉच करना भाइयों, ताकि जितने भी इंपॉर्टेंट जानकारी है इस मैच से रिलेटेड आपको मिल पाए और आप इस मैच के अंदर शानदार से शानदार ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की टीम बना पाओ। लेकिन इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है भाइयों, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इस वीडियो के नीचे जो आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा दोस्तों, इस पर एक बार क्लिक कर दे। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन बना हुआ है इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सेलेक्ट जरूर कर लेना, ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का आपको इसी प्रकार वीडियो मिलता रहेगा। जैसे ही जैसे इस चैनल पर वीडियो अपलोड होगा दोस्तों, अगला मैच का आपके पास नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको मिल पाएगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताया गया स्टेट्स पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, आपका एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है दोस्तों, तो लाइक करके हमें सपोर्ट ज़रूर करें। और सबसे ज़रूरी बात है कि हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर ले। देखो यहाँ पे ना आपको एक एरो का बटन दिख रहा होगा, जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपके सामने शो हो जाएगा। इस ग्रुप में ज्वाइन करना ज़रूरी है क्योंकि लाइनअप के बाद जो होता है ना फाइनल टीम में आपको सेंड कर पाऊंगा अगर कोई भी चेंजेस होता है तो। दोस्तों इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां कमेंट करते हैं ना, पहला कमेंट में मैंने लिंक आपको शेयर कर दिया है। जैसे आप क्लिक करोगे ज्वाइन का ऑप्शन आएगा, एक बार ज्वाइन जरूर कर लेना। तो चलिए अब स्टेट्स की ओर आगे बढ़ेंगे दोस्तों। ये जो मैच है नौ तीस में ये मुकाबला देखने को मिलेगा, शारजा क्रिकेट स्टेडियम में ये मुकाबला रहने वाला है। मैंने आपको बताया था कि यहाँ का जो पिच है ना भाइयों, जिस प्रकार का मतलब इस, मतलब ज़्यादा बड़ा ग्राउंड है नहीं तो बड़ा स्कोर देखने को मिलेगा। लगभग आपको ना 110, 120, 130, 40, 150 तक के भी स्कोर देखने को मिला है। 10 ओवर के गेम में यहाँ पे 100, यहाँ पे 150 के आसपास भी स्कोर देखने को मिला है। तो आप ये जान लें कि बैटिंग पिच रहेगा, बैट्समैन को काफ़ी बढ़िया सपोर्ट मिलेगा दोस्तों। MLG के जो टीम है, पहला मुकाबला TVS के खिलाफ जो हुआ था 106 का टारगेट दिया था, लेकिन TVS के टीम ने इस रन को चेस कर लिया था और इस वजह से MLG को लॉस हुआ है। तो यहाँ पे सेकंड मैच में अगर आप देखेंगे RJT के टीम ने 101 रन का टारगेट दिया था, लेकिन MLG के टीम ने इस रन को चेस कर लिया और यहाँ पे विन करा है MLG के टीम। यानी दो मैच खेला है, एक मैच जीता है दोस्तों और एक मैच लॉस करते हुए आए हैं। वहीं AJH की बात करते हैं दोस्तों, 96 का टारगेट इन्होंने दिया था, लेकिन IGM के जो टीम है इस रन को चेस कर लिए थे दोस्तों और यहाँ पे AJH को लॉस हुआ है और IGM की टीम जीतते हुए आ रहे थे। यानी कि यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एक मैच MLG की टीम जीतते हुए आए हैं, बाकी AJH की टीम एक भी मैचेस नहीं जीता है। अब रहा बैटिंग ऑर्डर की बात, जो सबसे इंपॉर्टेंट रहने वाला है आपके लिए। यहाँ पे दोस्तों मकसूद हसन जो कि टीम के ओपन करते हुए दिखेंगे, पहले मैच के अंदर 68 रन स्कोर करा था, दूसरे मैच के अंदर 26 रन बनाए हैं। पहले मैच के अंदर 68 रन, दूसरे मैच के 26 रन, बढ़िया स्कोर कराया दोस्तों, मतलब अच्छे फॉर्म पे हैं। और ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो 94 रन बना चुके हैं दोस्तों। तो इनको अपने टीम के अंदर जरूर ट्राई करना, जो टीम के आपको टॉप ऑर्डर पे बल्लेबाजी करते हुए आपको दिख जाएंगे। अट्टाउर रहीम की बात करेंगे, ये भी टीम के आपको ओपन करते हुए दिखेंगे। पहले मैच के अंदर 23 रन स्कोर करा था, यहाँ पे दो ओवर की गेंदबाजी कराए, 18 रन खर्च किए थे, कोई विकेट नहीं निकाल पाए थे। लेकिन अच्छी बात यह है कि ये खिलाड़ी आपको ओपन भी करते हुए दिखेंगे और दो ओवर गेंदबाजी भी करते हुए दिखेंगे, तो इनको भी जरूर पिक करना, दोनों के दोनों ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। यहाँ पे रिजवान अजमान जो कि टीम के जो है कैप्टन रहने वाले हैं, पहले एक ही मैच खेला है जहाँ पे 19 रन खर्च किए थे और एक विकेट निकाले दो ओवर की गेंदबाजी में। फास्टर बॉलर है दोस्तों, अच्छी बॉलिंग करते हैं, तो एज ए बॉलर इनको अपने टीम के अंदर पिक कर सकते हैं। यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों अब्दुल मलिक के बारे में, ये पहले मैच के अंदर 14 रन खर्च किए थे, एक विकेट निकाले, फिर 25 रन खर्च किए थे, इसमें कोई विकेट नहीं मिला। लेकिन ये जो गेंदबाज है ना दोस्तों, ये आपको कंफर्म दो ओवर तक बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे और एज ए बॉलर इनको ज़रूर पिक करना, जो फास्टर बॉलर है, ठीक है, एज ए बॉलर इनको ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना। फयाज अहमद टीम के फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर 3 रन, दूसरे मैच के अंदर 45 रन स्कोर करा है, ओवरऑल 48 रन बनाए दोस्तों। ये टीम के टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है जो आपको टीम के फर्स्ट राउंड पे बैटिंग करते हुए आपको दिखने वाले हैं। हाफिजुर रहमान, ये दोस्तों left left arm faster bowler है, पहले मैच के अंदर 21 रन खर्च किए थे और 2 विकेट निकाले हैं, दूसरे मैच के अंदर 14 रन खर्च किए थे और 3 विकेट निकाले हैं। ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो 5 विकेट निकाल चुके हैं दोस्तों, बहुत बेहतरीन गेंदबाज है दोस्तों, और एज ए बॉलर तो इनको ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना, जो आपको बॉलिंग कंप्लीट करते हुए दिख जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे हाफिज तारिक का रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है, शाहान अकरम को ड्रॉप करना, दोनों का रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है। सनी अजम ये पहले मैच के अंदर 16 रन खर्च किए थे, कोई विकेट नहीं मिला, दूसरे मैच के अंदर 29 रन खर्च करते हुए एक विकेट निकाले हैं, तो इनको अपने टीम में एज ए बॉलर चाहो तो सिलेक्ट कर सकते हो। वकास अहमद का रिकॉर्ड कुछ खास नहीं दोस्तों, इनको ड्रॉप करना, इनके बारे में तो मैंने पहले कहा था, ये दोनों इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, इन दोनों को तो ज़रूर ट्राई करना है। जाहिर ये दो ओवर गेंदबाजी की है, 36 रन खर्च किए थे, कोई विकेट नहीं मिला। मोहम्मद कलीम हफीज़ की बात करेंगे, फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए 27 रन बनाए हैं, पहला मैच तो नहीं खेला था, दूसरे मैच के अंदर फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए 27 रन स्कोर करा है। उमर अमन की बात करेंगे दोस्तों, ये एक ही रन बनाए, लेट बैटिंग करेंगे। मुदस्सर अली ये दो ओवर गेंदबाजी करा है दोस्तों, 3 विकेट निकाले हैं 5 रन खर्च करते हुए। ये फिर टीम के मेन गेंदबाज रहने वाले हैं, एज ए बॉलर इनको अपने टीम के अंदर सेलेक्ट कर सकते हो, जो बॉलिंग आपको कंफर्म दो ओवर तक करते हुए नजर आएंगे, जरूर ट्राई करना इनको। तो ये MLG का रिकॉर्ड है जो आप देख रहे हैं दोस्तों, ऑलमोस्ट सेम आपको बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर देखने को मिलेगा। AJH की बात करेंगे तो यहाँ पे अदनान अरीफ खेलते हुए नजर आएंगे, जो टीम के ओपन करते हुए दोस्तों 7 रन स्कोर करा है, टीम के ओपनर बैट्समैन रहेंगे दोस्तों ए एल यहाँ पे AJH के टीम की तरफ से। अंकुर सगवान जो कि 2 ओवर गेंदबाजी करा है, 2 विकेट निकाले हैं, 17 रन खर्च किए थे दोस्तों 2 ओवर की गेंदबाजी में।
एज ए बॉलर इनको भी अपने टीम के अंदर ट्राई कर सकते हैं, जो आपको बॉलिंग कंफर्म दो ओवर तक करते हुए नजर आएंगे। बाकी यहाँ पे सैन की बात करेंगे दोस्तों, इनका रिकॉर्ड कुछ खास नहीं। खालिद शाह जो कि ओपन करते हुए नजर आएंगे, पाँच रन बनाए दोस्तों, ये टीम के ओपनर बैट्समैन है, इनको अपने टीम में आप ले सकते हैं। मोहम्मद अजमाल की बात करेंगे, फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर सोलह रन बनाए हैं, यहाँ पे आठ आठ रन खर्च किए थे, कोई विकेट नहीं निकाल पाया था। लेकिन अच्छी बात यह है कि ये जो खिलाड़ी है ना, ये टीम के टॉप ऑर्डर पे बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी करते हुए दिखेंगे, तो इनको अपने टीम के अंदर ज़रूर ट्राई करना। नासिर अजीज़ ये टीम के कैप्टन है, बीस रन खर्च किए थे दोस्तों, कोई विकेट नहीं निकाल पाए हैं, लेकिन ये जो है आपको बॉलिंग दो ओवर तक कन्फर्म करते हुए नजर आएंगे। वहीं अगर बात करेंगे सेल्डन के बारे में तो दोस्तों ये थर्ड डाउन पे खेलते हुए इक्कीस रन स्कोर करा है, टीम के टॉप ऑर्डर का बैट्समैन। मिडिल ऑर्डर पे बैटिंग करेंगे दोस्तों, ये लगभग तीन नंबर पे बैटिंग करने के लिए आएंगे, इनको ट्राई करना। संचित संचित शर्मा की बात करते हैं दोस्तों, ये जो प्लेयर है ये इक्कीस रन खर्च किए थे, कोई विकेट नहीं मिला है और दो ओवर गेंदबाजी करा है, थोड़ा महंगा ओवर था लेकिन इनको कोई विकेट नहीं निकाल पाए हैं। सुल्तान अहमद एक ओवर गेंदबाजी करा है, बारह रन खर्च किए थे, इसमें भी कोई विकेट नहीं मिला दोस्तों। राहुल चोपड़ा ये सेकंड राउंड पे खेलेंगे और सेकंड राउंड पे खेलते हुए चालीस रन उन्हें बनाए दोस्तों, जल्दी बल्लेबाजी करेंगे और स्कोर देखोगे ना तो काफ़ी बढ़िया है इनका बैटिंग से रिकॉर्ड अगर आप देखेंगे ना तो बहुत शानदार है और मेरे हिसाब से आप एज ए बैट्समैन तो इनको ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना। मोहम्मद मोहम्मद अजहर की बात करेंगे, एक ओवर गेंदबाजी करा दोस्तों, यहाँ पे उन्नीस रन खर्च किए थे, कोई विकेट नहीं निकाल पाए हैं। लेकिन बॉलिंग के मामले में देखो तो काफ़ी महंगा ओवर था इनका और मुझे नहीं लगता है कि इस मैच के अंदर तो बॉलिंग भी दिया जाएगा, क्योंकि जिस प्रकार का बॉलिंग इन्होंने करा है I think इनको कोई नया प्लेयर को लाया जाएगा इस मैच के अंदर, या फिर अगर ये बॉलिंग करते हैं तो आप थोड़ा सा ध्यान रखना, इनको ड्रॉप करते हुए चलना, थोड़ा रिस्की प्लेयर रहेंगे। तो ये एम एल जी और ए जे एच का रिकॉर्ड है, ठीक है। ये बैटिंग ऑर्डर जो आप देख रहे हैं ना, ये सेम आपको इस मैच के अंदर बैटिंग ऑर्डर देखने को मिलेगा लगभग। जो दो ओवर गेंदबाजी कर रहे हैं उस पर ज़्यादा फोकस करना दोस्तों। I hope आपको बैटिंग ऑर्डर से आपको हेल्प मिल रहा होगा। तो यहाँ से अगर आप चाहें ना तो खुद भी टीम क्रिएट कर सकते हो, लेकिन मैंने आपके लिए एक टीम क्रिएट करा है बिफोर लाइनअप। लेकिन मैं आपको एक बार फिर से वही बात कहूँगा दोस्तों, किसी की भी टीम आपको डिटो सेम कॉपी नहीं करना है। मेरे टीम से ना आप आठ से नौ खिलाड़ियों को सेम रख सकते हो, लेकिन वीडियो में जो मैं आपको स्ट्रेट इस यहाँ पे स्टैट्स प्रोवाइड करता हूँ और रिकॉर्ड प्रोवाइड करता हूँ बैटिंग ऑर्डर के साथ, उसके बेसिस पे एक से दो खिलाड़ियों को अपने साइड से ज़रूर चेंज करना। I hope आपको रिकॉर्ड्स पसंद आ रहे होंगे। शुरुआत करेंगे दोस्तों सबसे पहले विकेट कीपर से, जो आज आपके लिए सबसे बेस्ट रहेंगे। राहुल चोपड़ा को मैं ट्राई करूंगा, ये आपके लिए बेस्ट रहने वाले हैं और ये टीम के टॉप ऑर्डर पे खेलते हैं एजीएच के टीम के तरफ से दोस्तों। तो विकेट कीपर में ये खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए। आप चाहे ग्रैंड लीग के टीम क्रिएट करते हैं, चाहे स्मॉल लीग के टीम क्रिएट करते हैं, ये प्लेयर को अपने टीम के अंदर ज़रूर ट्राई करना। बैटिंग में तीन बैट्समैन, फयाज अहमद बेस्ट रहने वाले हैं, ये बैटिंग टीम के टॉप ऑर्डर पर करने के लिए आते हैं दोस्तों। एम हफीज़ को मैं ट्राई करूंगा, ये टीम के बेस्ट प्लेयर है दोस्तों टीम के, ये भी टॉप ऑर्डर पे खेलते हैं। और एस मकसूद, ये जो तीन खिलाड़ी है जिसमें से एमएलजी के मैंने तीनों खिलाड़ी को ले रखा है जो टीम के टॉप ऑर्डर पे बैटिंग करते हैं दोस्तों। तीनों का तीनों रिकॉर्ड देखोगे ना तो बहुत शानदार है। बैटिंग ऑर्डर पे अगर आपने फोकस करा होगा तो आपको पता होगा बहुत अच्छे प्लेयर है दोस्तों।
और मैं अपने साइड से इनको ट्राई कर रहा हूँ, अगर आप कुछ चेंजेस करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, जैसे कि ये बढ़िया प्लेयर है, इनको ले सकते हैं, बाकी का रिकॉर्ड उतना बेटर नहीं है। तो मैं इन तीनों को फिलहाल ट्राई करता हूँ। बैट ऑलराउंडर में देखोगे तीन ऑलराउंडर, जिसमें से एन अजीज़ बेस्ट रहेंगे जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों करेंगे। अभी देखोगे लास्ट मैच के अंदर कुछ खास खेल नहीं पाए हैं, लेकिन बढ़िया प्लेयर है, ध्यान रखना। एम अजमल को मैं ट्राई करूंगा और यहाँ पे आर अजमान, ये भी बहुत बढ़िया प्लेयर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। तो मैं फिलहाल इन तीनों को ट्राई करता हूँ ऑलराउंडर सेक्शन में, जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों से पॉइंट्स देंगे। अब रहा बॉलिंग की बात, तो मैंने चार बॉलर्स को ले रखा है, जिसमें से ए सगवान इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों, ये कंफर्म आपको यहाँ पे दो ओवर गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। ए मलिक को मैंने ट्राई करके रखा है, एम हफीजुर रहमान बेस्ट रहने वाले हैं दोस्तों, और एम अली। ये जो चार प्लेयर है, जिसमें से एमएलजी के टीम की तरफ से तीन खिलाड़ी है और दोस्तों यहाँ पे AJH के टीम की तरफ से एक खिलाड़ी है। ठीक है, मैं इन चारों बॉलर्स को अपने टीम के अंदर ट्राई करता हूँ। अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो एस शर्मा को ट्राई कर सकते हैं, या फिर दोस्तों यहाँ पे एस अजमान को ले सकते हो, ये भी एक अच्छा प्लेयर है। बाकी मेरे साइड से टीम प्रीव्यू कुछ इस प्रकार का है, जिसमें से कैप्टनसी के लिए मैं एस मकसूद को ट्राई करूंगा और वाइस कैप्टनसी के लिए एम अजमाल बेस्ट रहने वाले हैं मेरे साइड से। तो ये जो टीम है फ्रेंड्स, मेरे साइड से टीम है, आपको इसमें एक दो खिलाड़ियों को ज़रूर चेंज करना है। वीडियो के अंदर मैंने जो स्टैट्स प्रोवाइड कर रखा है, जो बैटिंग ऑर्डर मैंने आपको दिखाया है, उसको फोकस करते हुए अपने साइड से एक दो प्लेयर ज़रूर चेंज करना। आई होप आपको रिकॉर्ड्स पसंद आए होंगे दोस्तों, तो वीडियो को लाइक एक बार ज़रूर कर देना और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर देना दोस्तों। Thanks for watching.